नमस्कार दोस्तों, मैं vinay singh आपका एक बार फिर स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल मनी मैटर्स में। आज के इस वीडियो में अगर आप गोल्ड होल्ड कर रहे हैं तो उसके क्या रूल्स हैं, कितनी jewellery आप रख सकते हैं, यही सारी बातें आपको इस वीडियो में पता चलेंगी। यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब यहाँ पे बात करते हैं bis hallmarking जो है gold jewellery के लिए क्यों ज़रूरी है। तो अभी 1 जनवरी 2020 के बाद गवर्नमेंट ने जो है, भारत सरकार ने वो एक रूल बनाया है जिसको ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के अंतर्गत बोला गया है कि 2020 के बाद, जनवरी 2020 के बाद जो भी gold बिकेगा या gold का jewellery बिकेगी, उस सारे के सारे jewellery के ऊपर bis hallmarking, मतलब hallmarking जरूरी है। अगर hallmarking नहीं है तो वो jewellery सोना आपका इनवैलिड माना जाएगा। उसमें jewellery के ऊपर हॉलमार्क बहुत ज़रूरी कर दिया गया है। अभी इसमें बोलते हैं hallmarking की jewellery इसमें आप कैसे पहचानेंगे क्या है, तो एक्चुअली क्या है, BIS ने अभी नए रूल्स के अनुसार में हॉलमार्क jewellery को तीन कैटेगरी में बांटा गया है। एक तो चौदह कैरेट का, दूसरा है अठारह कैरेट का, तीसरा है बाईस कैरेट की। तो ये तीन कैटेगरी में आपको jewellery अवेलेबल होगी, कोई भी आर्ट है वो भी इसी में होगी। अब हॉलमार्क में होता क्या है कि चार तरीके के मार्क होते हैं। पहला मार्क होता है B I S mark. B I S mark जो है भारतीय जो स्टैंडर्ड, ये bureau of standard, Indian standard जो है उसके अनुसार जो पहला मार्क होगा, दूसरा मार्क होगा इम्प्योरिटी के जो कैरेट में होगी, तीसरा होगा gold का खरापन। ये gold का जो बाईस कैरेट का अगर है तो उसका twenty two K nine one six इस तरीके से लिखा होगा, तो उसका खरापन कितना है वो आपका प्रिंट होगा। और फोर्थ के ऊपर आपका होगा jewellers का मार्क, जिसने कि जो हॉलमार्क सेंटर है उसके साथ साथ में आपका ये चीज़ दर्ज होना चाहिए। तो ये चीज़ आपकी चार चीज़ें आपकी जो भी hallmarking में आती है। अभी है hallmarking कौन करता है, तो hallmarking जो होती है मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के अंदर में BIS जो hallmarking होती है और ये उन्हीं का एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क होता है। तो हॉलमार्क में आपको जैसे कि इसमें दिखाई दे रहा है कि बाईस कैरेट नाइन वन सिक्स प्योरिटी का जो gold है, इस तरीके का आपको पता होना चाहिए। तो ये सब हॉलमार्क्स वैसे भारत के अंदर में कोई तरीके इसका कानूनी तरीके से नेसेसरी नहीं थी अभी तक, बट एक जनवरी 2020 के बाद इसको बहुत ही ज़रूरी कर दिया गया है। तो अब आपको पता होना चाहिए कि जब भी आप gold या jewellery खरीदने जाते हैं या फिर किस तरीके कुछ भी इस तरीके का आइटम खरीदने जा रहे हैं, तो आप इन चीज़ों का ये चार जो इसमें मार्क दिखाए गए हैं, ये चारों उसके ऊपर अगर नहीं है तो आप उसको डिनाई कर सकते हैं, उसको नहीं खरीदें। ये hallmarking इसलिए बहुत ज़रूरी है और ये करना चाहिए। अब hallmarking क्यों की जाती है, तो एक गवर्नमेंट गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम्स लाई थी जिसके अंडर में गवर्नमेंट ने बोला है कि मौजूदा जो उसका एक्सपोर्ट है वो आठ बिलियन से बढ़ाकर पाँच साल के अंदर में चालीस मिलियन तक ले जाना उनका लक्ष्य है। और गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम्स को सक्सेसफुल बनाना है, तो उसमें उन्होंने क्या किया, सोवरन gold भी लेके आए हैं और बैंकों को भी इन्होंने एक पावर दे रखी है कि जहां पर आप कस्टमर से gold लेके उसको सिक्योर करेंगे, उसको गला के नया gold बनाएंगे, मतलब अपना यूज़ के लिए लाएंगे। क्योंकि भारतीय घरों में बहुत ज़्यादा सोना पड़ा हुआ आज के टाइम पे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा सोना भारतीय घरों में पड़ा हुआ है, वो भी विदाउट यूज़ के। तो यूजलेस gold को जो यूज़ करने के लिए गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम लाई थी। इसमें आपको सोवरन जो gold होता है उसमें उस स्कीम में आपको दो परसेंट का गवर्नमेंट रिटर्न भी देती है और साथ साथ में जो आपका gold का वैल्यू बढ़ती है वो तो आपकी बढ़ ही रही है, गवर्नमेंट के साथ में आपका सिक्योरिटी भी है, इसमें आपको लॉकर भी लेने की जरूरत नहीं है। तो इसलिए ये बहुत स्कीम बहुत अच्छी हुई थी। तो ये गोल्ड इस मोनेटाइजेशन स्कीम्स को में जो भी gold आ रहा है उसको hallmarking बहुत ज़रूरी है, जिससे कि आपकी प्योरिटी पता पड़े, इसलिए gold मार्किंग में hallmarking का बहुत ज़रूरी है। अभी उसके बाद में एक और रीज़न है इसके कि वर्ल्ड gold काउंसिल जो थी उसने India में जो हॉलमार्क किए हुए gold है उसकी प्योरिटी अलग अलग बताई। उन्होंने बताया जैसे किसी ने 22 कैरेट दिया है तो 22 ना होके 20 कैरेट है या 18 कैरेट है, इस तरीके से भी निकला है। उनका दावा है कि India में मात्र 30% जो jewellery है उसी की hallmarking हुई है। तो इसलिए इस काउंसिल ने बोला है कि भारत के अंदर में जो hallmarking सेंटर है उनकी जो भूमिका है वो भी बहुत संदिग्ध है, कि वो भी इसमें बहुत ज़्यादा मतलब सही तरीके से काम नहीं कर रहे हैं। तो इसीलिए भारत के gold की जो प्योरिटी सही नहीं होने की वजह से अब गवर्नमेंट ने स्ट्रिक्टली इसको ए, मतलब लागू करने के अपने उसमें है, उद्देश्य उनका है। अब नेक्स्ट जाने कि jewellery जो है वो एक साल का चांस jewellers को दिया जा रहा है गवर्नमेंट ऑफ India की तरफ से। क्यों दिया जा रहा है? ताकि वो उनके पास जो भी पुराना स्टॉक पड़ा हुआ है वो स्टॉक गवर्नमेंट के जो नए रूल्स है उसके तहत वो अपना स्टॉक आउट कर सके, और उसके बाद 31 दिसंबर 2020 के बाद जो भी jewellery होगी उसका लेखा जोखा jewellers को भी अच्छी तरीके से रखना होगा, क्योंकि सभी को पता है कि भारत के अंदर में jewellers या फिर कोई भी स्टॉकिस्ट होता है वो अपने स्टॉक से ज़्यादा रखता है। तो इसलिए गवर्नमेंट ने उनको एक साल की छूट दी है jewellers को कि वो अपना जो भी पुराना स्टॉक है वो स्टॉक आउट एक साल के अंदर में कर सकते हैं। बट एक साल के बाद में कोई किसी भी तरीके की कोई छूट नहीं होगी, कुछ भी होगा वो bis के अंडर में ही होगा। hallmarking बहुत ज़रूरी हो गई। अब जो hallmarking का अगर बात करें तो अभी भारत के अंदर में दो सौ चौंतीस डिस्ट्रिक्ट में 877 सेंटर ओपन किए गए हैं, जिसमें कि करंट में छब्बीस हज़ार उन्नीस jewellers को इसमें जोड़ा गया है। साथ साथ में इन्हीं के पास छब्बीस हज़ार उन्नीस jewellers के पास ही हॉलमार्क सर्टिफिकेट जारी करने की पावर है। इसके साथ में भारत के अंदर कल भी तकरीबन तकरीबन छह लाख छोटे बड़े jewellers हैं जिनको भी स्कीम में जोड़ा जाएगा। अभी अब यहाँ पे बहुत ज़रूरी है कि आपके पास कितना सोना है और उसके ऊपर टैक्स की देनदारी क्या होती है। तो अब आपको बताते हैं, अगर कोई लड़की है उसको शादी में कोई jewellery मिलती है तो उस पर कोई टैक्स नहीं मिलता है। वो चाहे jewellery उसको उसके माँ बाप से, सास ससुर से मिले, इन सारे तरीके के gold पे कोई टैक्स नहीं देना होता। साथ में अगर सास से कोई विरासत में मिली है, मिली है, यानी कि सास की सास मतलब इस तरीके से है, या दादी सास से आपको अगर कोई मिल रही है विरासत में, उसके ऊपर भी कोई टैक्स नहीं लगता है। गिफ्ट डीड या विल में मिली jewellery आपको, उसमें भी कोई टैक्स नहीं होता है। तो ये आप सारी पर इनके आपको डॉक्यूमेंट्स तैयार करके रखने चाहिए कि ये आपको किस तरीके से jewellery मिली है। अब जो टैक्स एक्सपर्ट वो क्या बताते हैं, उनका कहना है कि gold और jewellery रखने के लिए कोई लिमिट वैसे तो नहीं है, बट नोटबंदी के दौरान जो भारत के लोगों ने, जो बड़े बड़े लोग थे जिनके पास काला धन था, उन्होंने अपने पैसे को gold करने के, gold में कन्वर्ट कर दिया था, तो इसीलिए उस टाइम पे gold के रेट भी बढ़े थे। तो इसीलिए गवर्नमेंट ने बताया है कि हम जो भी इसके बाद में चेकिंग करेंगे तो ये सेंट्रल ब्यूरो ऑफ, ये कौन सा डिपार्टमेंट, सीबीडीटी डिपार्टमेंट ने ही बोला है, ये टैक्स डिपार्टमेंट है, तो ये टैक्स उन्होंने ही बोला है कि नोटबंदी में जो भी इस तरीके से हुआ है तो उस gold का, उस gold का वो लेखा जोखा चा, चाहते हैं। अब नेक्स्ट जरूरी है कि इनवॉइस जरूरी है, तो इसीलिए उसी का ये सेकंड फॉर्म में अगर आपने, क्योंकि जिस टाइम पे काला धन लोगों ने कन्वर्ट किया बिना इनवॉइस के ही किया है, तो इसलिए इनवॉइस अभी आपके पास बहुत जरूरी है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने बिल्कुल क्लियर कहा है कि अगर 50 लाख रुपए तक की आपकी इनकम है और तो आपको अपने gold की वैल्यू और सिल्वर की, जो भी gold और सिल्वर की वैल्यू है वो आपको अपने टैक्स रिटर्न में फाइल करनी होगी और बताना होगा आपके पास कितना एसेट और लाइबिलिटी और ऑप्शन उन्होंने दिया, वहाँ पे आपको gold की वैल्यू भरनी होगी कि आपके पास 5 लाख का gold आपके पास है, 10 लाख का है, 15 का, 20 का, या जितना भी है वो आपको शो करना होगा। इसके साथ में उन्होंने एक सर्कुलर ऑर्डर जारी किया था जिसमें उन्होंने बताया अगर हम घर में छानबीन करते हैं तो उन्होंने एक लिमिट दी है कि मैरिड वुमन है वो आधा के जी सोना रख सकती है, साथ साथ में अनमेरिड वुमन उसके पास 250 ग्राम और मेल जो भी होगा उसके पास 100 ग्राम तक ही सोना रखने की छूट है। इसमें ये इसका मतलब नहीं है कि आप इससे ज़्यादा सोना नहीं खरीद सकते हैं। अगर इससे ज़्यादा सोना आपके पास पाया जाता है तो उसकी इनवॉइस बहुत ज़रूरी है, विदाउट इनवॉइस उस सोने को जब्त कर लिया जा सकता है। तो ये है अभी टैक्स की। अब इसके ऊपर टैक्स की अगर बात करते हैं तो gold पर की सेल पे जब भी अगर आप उसको बेचते हैं तो इस पर कैपिटल गेन टैक्स लगता है। 3 साल से पहले अगर आपने कोई gold खरीदा है उसको बेचा है तो इसको शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स लगता है, और इसी के साथ में अगर आपने 3 साल के बाद बेचा है तो उसमें एल टी सी जी जो long term capital gain, gain tax होता है वो लगता है, वो तकरीबन 20% टैक्स आपको देनदारी बनती है। तो इसलिए gold को बेचना और इस मतलब खरीद के बेचना बहुत ही मतलब घाटे का सौदा आपके लिए हो सकता है। पर इसी के साथ साथ में एक और इन्होंने अपना क्लॉज जोड़ा है कि अगर आपकी इनकम जो है 50 लाख रुपए से ज़्यादा है और अपनी jewellery की डिटेल्स आपने आईटीआर में फाइल करनी ही पड़ेगी, और इसमें इन्फॉर्मेशन में आपको हमेशा अपनी और जो भी आपने इन्फॉर्मेशन भरी है उस इन्फॉर्मेशन को अपने पास रखें, jewellery की इनवॉइस को हमेशा संभाल कर रखें। आईटी डिपार्टमेंट द्वारा अगर मांगा जाता है jewellery कोई भी डॉक्यूमेंट्स तो वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपको उनको सबमिट करने होंगे, देने होंगे। आईटी डिपार्टमेंट jewellery और jewellery के सोर्स को बताने, अगर आप उसको नहीं बता सकते हो तो उसको जब्त कर सकता है, मतलब कि उसको सीज कर देगा। और आपके घर में अगर jewellery का अगर सोर्स आप नहीं बताते हो तो जो भी जब्त किया हुआ सोना है वो तो सोना तो ले जाएगा, उसके ऊपर आपको 138% का टैक्स भी लगेगा। यानी कि अगर पाँच साल पाँच लाख का आपके पास सोना है तो 5 लाख का 138% आपको टैक्स और चुकाना होगा। ये गवर्नमेंट ने नया रूल निकाला है। और अब आपको पता होना चाहिए गोल्डन रूल्स ऑफ gold, यानी कि ये, ये पूरा जो निचोड़ है इस पूरे वीडियो का, ये आपको पक्का पता होना चाहिए कि मैरिज में आपको जो भी gold मिलता है उसके ऊपर कैपिटल टैक्स गेन लगेगा, मतलब अगर आप उसको बेचते हैं तब। 3 साल के अंदर जो भी बेचा जाता है उसमें short term capital gain tax लगता है। नंबर तीसरा है अगर आप 3 साल के बाद बेचते हैं तो एलटीसीजी लगता है। जो पुरानी अगर आपके पास कोई jewellery है उसी jewellery से अगर नई jewellery आप उसको कन्वर्ट करते हैं, मतलब आपके पास कोई हार है उसको गलवा के नया हार बना देते हो, उस पर कोई टैक्स नहीं लगता है।
पर यदि अगर पुरानी jewellery आप लेते, उसको मतलब एक तरीके से उसको बेच के नई jewellery खरीदते हैं तो यहाँ पे आपकी jewellery हो गई सेल, तो यहाँ पर आपको देना होगा टैक्स, तो इसके ऊपर आपको टैक्स देना होगा। इसलिए अगर आपको पुरानी jewellery गलानी, गलाकर आपको सोना लेना ज़्यादा बेहतर होता है। इसके साथ में मैरिज में मिले हुए gold पर कोई टैक्स नहीं लगता। अब यहाँ पहला और इसमें आपको अंतर इसलिए कि मैरिज पे लगे हुए gold पर टैक्स लगता है, कैपिटल गेन। वो कैपिटल गेन टैक्स आपको तभी लगेगा जब आप उसको बेचोगे। अब gold चाहे रिलेटिव से मिला हो या फ्रेंड से मिला हो, उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं मिलता। मैरिज से मिले हुए gold को सेल करने पर ही टैक्स के रूल हैं, अगर आप नहीं करते हैं तो नहीं मिलेगा। और इसमें एक पॉइंट और बहुत जरूरी है, आप जिस भी सोर्स से gold खरीद रहे हो आपको इनवॉइस पक्का आपके पास होनी चाहिए। तो ये कुछ गोल्डन रूल्स ऑफ gold है। उम्मीद करता हूं कि gold के बारे में जो नई 1जनवरी 2020 के बाद में पॉलिसी आई है वो इसमें आपको मैंने पूरी समझाने की कोशिश की, आपको पसंद भी आई होगी। अगर आपको पसंद आई हुई तो प्लीज़ शेयर वीडियो को लाइक शेयर और इस पे कमेंट्स करना ना भूलें। अगर इसके बारे में और आपको जानकारी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगर आपको वीडियो पसंद ना आया तो डिसलाइक करके रीज़न बताइए। और इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी नोट के साथ वीडियो को करूंगा वाइंड अप। थैंक्स।